हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे इस यूट्यूब के चैनल में। और दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप सभी लोग कैसे व्हाट्सएप में लॉग आउट कर पाएंगे। तो चलिए गाइस, वीडियो स्टार्ट करते हैं, मैं आपको बताता हूं। तो यहाँ पे आप जो है व्हाट्सएप में लॉग आउट करना चाहते हैं तो इस वीडियो में मैं आपको इसी के बारे में बताने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो व्हाट्सएप को लॉग आउट करने के लिए सबसे पहले यहाँ पे आपको अपने फ़ोन में सेटिंग को ओपन कर लेना है। सेटिंग को ओपन करने के बाद जो है यहाँ पे आपको ऊपर की ओर स्लाइड करना है और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन आता है एप्लीकेशन का, तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है। और यहाँ पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको मैनेज एप्लीकेशन का ऑप्शन आता है, तो यहाँ पे आपको क्लिक कर लेना है। यहाँ पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको सर्च बार का ऑप्शन आएगा, तो यहाँ पे आपको लिखना है व्हाट्सअप। तो इस तरीके से आप व्हाट्सअप लिखेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके से ये जो एप्लीकेशन है वो आएगा। तो आप यहाँ पे उसको ओपन कर लीजिए। यहाँ पे आपको ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको स्टोरेज वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे आप जैसे ही क्लिक करते हैं दोस्तों तो यहाँ पे आपको कुछ इस तरीके से सबसे नीचे में क्लियर डेटा करके ऑप्शन आएगा। तो यहाँ पे आपको क्लियर डेटा पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको क्लियर ऑल डेटा पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लियर ऑल डेटा पे क्लिक करते हैं तो आपके फ़ोन में व्हाट्सअप जो है लॉग आउट हो जाएगा और यहाँ पे आपको दोबारा से लॉगिन करना पड़ेगा। तो आप अगर क्लियर ऑल डेटा पे क्लिक करेंगे तभी गाइज ऐसा होगा, और अगर आप जो है क्लियर कैचे पे क्लिक करते हैं तो सिंपली से क्लियर कैचे हो जाएगा और आपका जो अकाउंट है वो यहाँ पे लॉग आउट नहीं होगा। तो आपको बेसिकली यहाँ पे क्लियर ऑल डेटा पे क्लिक कर देना है। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो गाइस तो लाइक कर दीजिए और यहाँ पे आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।